नमस्कार दोस्तों, आज बात होगी पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों की। अर्थशास्त्र का जो गणित है बाजार पर निर्भर करता है और बाजार का संचालन उपभोक्ता और व्यापारी दोनों मिलकर करते हैं, जबकि राज्य की भूमिका के आधार पर अर्थव्यवस्था के स्वरूप का निर्धारण होता है। किंतु वर्तमान में भारतीय अर्थव्यवस्था में पेट्रोल और डीजल की कीमतों को लेकर सरकार पर दोषारोपण प्रारंभ हो गया है। स्वशासन की व्यवस्था में राज्य की भूमिका को बढ़ा चढ़ाकर कल्पना की जाने लगी। भले ही स्वशासन में नागरिकों के दायित्व क्यों ना हो, जो एक अच्छे स्वशासन की मांग हो। हर व्यक्ति को रवीश कुमार का चश्मा बेहतर लगने लगा। पेट्रोल डीजल में आम जनता के होश उड़ा दिए हैं। विपक्ष को भी सक्रिय कार्यविधि में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने का मौका मिल गया है। किंतु एक अर्थशास्त्री होने के नाते हर बात अर्थशास्त्री जो है वो उल्टे चश्मे से नहीं देखा, देख सकता है और इसीलिए सिक्के के दोनों पहलुओं की चर्चा करना आप लोगों के सामने बहुत आवश्यक हो गया है। सबसे पहले हम आज हम पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतें क्यों हैं इसकी चर्चा करेंगे और उसके अलावा सिक्के के दूसरे पहलू को भी दिखाएंगे कि सरकार बिल्कुल अपनी जगह पर शायद सही है। सबसे पहले पेट्रोल की कीमत का निर्धारण कैसे होता है इसका हम थोड़ा सा मूल्यांकन करेंगे। इसको समझने के लिए हमें प्राइस को बिल्कुल खंडवार बांटना होगा। प्राइस बिल्डअप जो होती है वो base price, central tax, dealer commission और स्टेट के टैक्स के आधार पर होती है। अगर हम फरवरी 2021 के आंकड़े देखें तो फरवरी 2021 में अगर हम पेट्रोल की कीमत छियासी रुपए तीस पैसे लेकर चलते हैं तो उनतीस रुपए यहां पर चौंतीस पैसे इसका बेस प्राइस था। सेंट्रल टैक्स इसमें बत्तीस रुपए थे, तीन दशमलव सिक्स नाइन रुपीस जो थे वो यहां पर डीलर कमीशन थे और उन्नीस दशमलव नौ दो जो रुपए थे वो वास्तव में अगर देखा जाए तो स्टेट टैक्स हुआ करते थे। और अगर हम सारे टैक्सों को और सारे के सारे कंपोनेंट को जोड़ देते हैं तो इस तरह से कीमत बनती है छियासी रुपए तीस पैसे। लेकिन इसे समझने के लिए हमें एक तरफा मूल्यांकन जब करते हैं तो लगता है कि केंद्र सरकार बहुत अत्यधिक शोषण कर रही है। लेकिन एक तस्वीर का दूसरा पहलू भी होता है जिसे हमें समझना बहुत आवश्यक है और इस गणित को समझने के लिए हमें टैक्स स्ट्रक्चर को थोड़ा सा समझना होगा। अगर हम बत्तीस रुपए अंठानवे जो पैसे की बात कर रहे हैं वो केंद्र सरकार का टैक्स है, तो उसमें केंद्र सरकार को राज्यों को लगभग बयालीस परसेंट हिस्सा जो है वो केंद्र और राज्य के टैक्स बंटवारे के अंतर्गत देना होता है।
और इस तरह से अगर देखा जाए तो बत्तीस रुपए में बारह रुपए जो है वो निश्चित तौर पर राज्य सरकार के होते हैं, तो केंद्र सरकार की टोटल इनकम जो बनती है वो बनती है बीस रुपए। वहीं पर राज्य सरकार का जो हिस्सा है वो उन्नीस दशमलव नौ दो रुपए अगर है और अगर उसमें बारह रुपए और मिल जाते हैं तो ये हिस्सा हो जाता है इकतीस रुपए। मतलब केंद्र के अनुपात में राज्य सरकारें ज्यादा पैसा वसूल रही हैं, यहां अगर हम आंकड़े देखें। अब हम दूसरे अन्य बिंदुओं की भी बात कर लें कि केंद्र सरकार क्यों नहीं अपने टैक्सेस को कम कर रही है, क्या कारण है कि वो टैक्सेस को नहीं गिरा पा रही है, उसका मूल्यांकन भी करते हैं। सरकार की आय और व्यय का एक यहां पर विवरण होता है और आय और व्यय का यह विवरण बजट के नाम से जाना जाता है। और विवरण के दौरान एक घाटा उत्पन्न होता है जिस घाटे को राजकोषीय घाटे के नाम से जाना जाता है। अगर हम सरकार के बजट के अनुमान की बात करें तो यह राजकोषीय घाटा 2020-21 में 6.8% रहने का अनुमान था, लेकिन वर्तमान में जो आंकड़े बता रहे हैं सरकार का राजकोषीय घाटा लगभग साढ़े नौ प्रतिशत रहने का अनुमान है। यह निश्चित तौर पर सरकार पर एक दबाव बना रहा है कि सरकार अपने घाटे को कम करे और जल्दी से जल्दी इस घाटे से निकलकर उभर भी, उभर कर भी आ सके। इसके अलावा कोविड नाइनटीन के दौरान सरकार ने कई ऐसी योजनाएं लेकर आई थी जिसके दौरान सरकार के खर्चे बहुत अधिक बढ़े, जैसे आर्थिक पैकेज। आर्थिक पैकेज लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए का था और इतने करोड़ रुपए का अगर आर्थिक पैकेज का मूल्यांकन किया जाए तो जीडीपी का लगभग एक दशमलव आठ प्रतिशत ये बैठता है। ये निश्चित तौर पर सरकार के उस दशा को दर्शाता है कि सरकार कितनी मनोबल दशा के रूप में यहां काम कर रही थी और सरकार कितने अच्छी तरीके से आर्थिक पैकेज का मूल्यांकन करते हुए अपने घाटे की परवाह न करते हुए उस समय उसने इस तरह के कदम उठाए थे। अगर हम यहां पर सरकार की राजस्व प्राप्ति की भी बात कर लें तो उसमें भी सरकार की स्थिति बहुत अच्छी नहीं रही जो बजट अनुमान आए हैं। अगर हम देखें तो तीन सालों में सबसे कम राजस्व प्राप्ति इस बार देखने को मिली, चाहे वो कर राजस्व की प्राप्ति हो, चाहे वो गैर कर राजस्व की प्राप्ति हो। अगर कर राजस्व की अगर हम बात करें तो कर राजस्व का ये अनुमान वास्तव में तीन सालों में सबसे कम यहां पर देखने को जो मिल रहा है वो निश्चित तौर पर सरकार का यहां पर घाटा कम करने में मदद नहीं करेगा और इसीलिए सरकार चाहती है कि जो इस साल का घाटा है वो इसी साल पूरा हो सके, लेकिन उसकी भरपाई केंद्र सरकार फिर भी नहीं कर पाएगी, ये भी वो जानती है। लेकिन अगर वो घाटे को कम करने के लिए उधार लेती है तो निश्चित तौर पर अर्थव्यवस्था में एक महंगाई बढ़ने का डर भी राज्य केंद्र सरकार को रहेगा। निश्चित तौर पर सरकार को बड़े सोच समझकर कदम उठाना होगा।
अब बात करते हैं रोना अर्थव्यवस्था में सबसे ज्यादा जिसका रोया जाता है वो जीएसटी का। जीएसटी कलेक्शन में भी सरकार की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है और लगभग एक दशमलव चार लाख या एक दशमलव चार नौ लाख करोड़ रुपए जो है वो जीएसटी कलेक्शन दिखाया गया है, जो बहुत ही कम माना गया है। और इस तरह से अगर जीएसटी कलेक्शन की स्थिति भी सरकार की अच्छी नहीं है तो निश्चित तौर पर सरकार को कुछ ऐसे कड़े कदम बनाकर रखने होंगे अर्थव्यवस्था में जो कि आम जनता पर थोड़े समय के लिए हो सकता है बोझ डाल दें, लेकिन भविष्य में उनके लिए बहुत अच्छा कारगर साबित हो जाए। हर साल की तरह इस साल भी जो कारपोरेट टैक्स है वो भी अनुमान से बहुत कम रहने की आशा है। और ऐसी कंडीशंस में जब अनुमान से कम रहने की कारपोरेट टैक्स की भी आशा है तो कभी-कभी उल्टे चश्मे को हमें सीधा कर कर पहनना भी बहुत अच्छा हो जाता है। हर समय हम धुंधले आईने से चेहरा देखेंगे सरकार का, तो निश्चित तौर पर सरकार का हमें जो प्रतिबिंब है वो स्पष्ट नहीं दिखाई देगा। और इसीलिए आंकड़ों पर बात करने के लिए हम आपके बीच में आए थे कि पेट्रोल के दाम सरकार क्यों नहीं कम कर पा रही है, जिसकी चर्चा आज मैंने की है आप। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू दोस्तों, नेक्स्ट क्लास में हम फिर मिलेंगे।